नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बोल्ट केयर का 45 वाट का मिनी इन्वर्टर यानी 45 वाट का हमारे पास इन्वर्टर है, इसमें कुछ प्रॉब्लम है। सबसे पहले मैं प्रॉब्लम आपको दिखा देता हूँ, फिर इसको कैसे मतलब इसका सलूशन किया जाता है वो भी हम बताने वाले हैं। तो जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास इसमें एक बल्ब लगा हुआ है, ये 9 वाट का बल्ब लगा हुआ है। तो यहाँ पे चार्जिंग ये ले रहा है, लेकिन जब इसको हम सी एफ एल जलाना चाहते हैं बैटरी से, तो यहाँ देखिए ऑन करने के बाद जैसे ही ऑन कर रहे हैं, यहाँ हम लाइट को भी जला देते हैं, तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारा एक बार यहाँ केवल जल रहा है, उसके बाद तुरंत बुझ जा रहा है। देखिए इस तरह से एक बार जल रहा है, देखिए बार बार चुक चुक करके ये जल रहा है, इसके बाद बुझ जा रहा है। और यहाँ पे आपका एक इंडिकेटर देखिए इस तरह से शो हो रहा है, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम है, आज की इस वीडियो में इसको हम सॉल्व करने वाले हैं। तो आइए फटाफट यहाँ बल्ब को बाहर निकाल देते हैं और यहाँ सभी स्क्रू को खोल के फिर हम इसका सलूशन बताते हैं कि अगर इस तरह का जो प्रॉब्लम आता है कैसे दूर कर सकते हैं। अभी दोस्तों हमने इसका स्क्रू खोल लिया, ठीक है, स्क्रू खोल लिया आप देखिए इस तरह से। तो सबसे पहले हमें डाउट कहाँ जाता है भाई बैटरी तो हमारी वीक नहीं है, तो उसके लिए क्या है, अब मल्टीमीटर से हम सबसे पहले बैटरी को चेक करेंगे कि हमारी बैटरी बैटरी कितने वोल्ट चार्ज है, ठीक। तो यहाँ मल्टीमीटर रख लेंगे हम डीसी 20 वोल्ट के रेंज में, ठीक। यहाँ मल्टीमीटर ऐसे रख देते हैं जिससे आपको दिखाई दे, ठीक है। तो यहाँ प्लस पे और माइनस पे हम लगाते हैं मल्टीमीटर का प्राट। तो देख सकते हैं यहाँ पे बारह दशमलव नौ सात लगभग ये आपका सत्तर परसेंट से ऊपर बैटरी हमारा चार्ज है। तो भाई यहाँ बैटरी का प्रॉब्लम नहीं है। इस तरह के प्रॉब्लम को हम बोलते हैं ओवरलोड प्रॉब्लम, ठीक है। यहाँ देखिए जैसे ही ऑन कर रहे हैं उसके बाद ये हमारा ब्लिंकिंग करने लग रहा है, ठीक है। यहाँ देखिए ये ओवरलोड का हमारा यहाँ पे इंडिकेटर भी देखिए बार बार ये जल रहा है, ठीक है। देखिए इस तरह से तो ये ओवरलोड का प्रॉब्लम होता है। ओवरलोड कैसे ठीक किया जाता है, तो भाई अब इसके लिए यहाँ हमारे प्लेट में खराबी है, ठीक है। तो जब भी आप इसका रिपेयरिंग करने जाएँ तो यहाँ से बैटरी का अपना कोई भी एक पॉइंट यहाँ पे निकाल दें, ठीक। निकाल देने के बाद अब आइए फटाफट प्लेट को भी खोल के यहाँ से हम बाहर कर लेते हैं। अभी दोस्तों यहाँ हमने प्लेट का जो नट है उसको खोल दिया, ठीक है। खोल देने के बाद देखिए जब इसमें रिपेयरिंग करने जाइए तो कोशिश करिए अपना एक बैटरी का एक वायर वहाँ से निकाल दीजिए। अब यहाँ पे आपको ये देखना है कि आपका आउटपुट सेक्शन कौन सा है, तो उसके लिए सिंपल तरीका है कि जहाँ पे आपका ये दो मॉसफेट लगा होगा, ये आपका जेड चौवालीस भी हो सकता है या पी एन एन पचपन भी हो सकता है, ठीक है। तो ये जो दो मॉसफेट लगे होते हैं वो आउटपुट के पास होते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपका एक ये ड्राइवर लगा होता है, ड्राइवर के बाद यहाँ पे आपको चार डायोड देखने को मिलते हैं इस तरह से, ठीक है। तो जब भी आपका ओवरलोड का प्रॉब्लम होगा तो या तो आपका ये, ये ड्राइवर ख़राब होगा या फिर आपका ये जो चार डायोड लगे हुए हैं इनमें से कोई ख़राब होगी। अगर ये डायोड आपका सही है तो मान के चलिए आपका ये ड्राइवर शॉर्ट है, ठीक है। तो आइए डायोड को पहले हम चेक कर लेते हैं।
अब इसे चेक करने के लिए मल्टीमीटर लेंगे, मल्टीमीटर को हम रख लेंगे बजर मोड में, ठीक। यहाँ पे बजर मोड में रख के फिर हम एक एक डायोड को यहाँ पे चेक करेंगे। तो यहाँ इस तरह देखिए आपका जो डायोड है एक साइड से रीडिंग देता है, दूसरे साइड से रीडिंग नहीं देता है, ठीक है। अगर ये दोनों साइड से रीडिंग देता है या बीप का साउंड देता है तो वो डायोड ख़राब है। तो एक डायोड हमारा देखिए एक साइड से रीडिंग नहीं दिया, मल्टीमीटर का प्राड हम पलट के चेक करेंगे तो यहाँ पे ये रीडिंग दे रहा है, यानी ये डायोड हमारा सही है। अब ये दूसरे दूसरा डायोड ये रीडिंग दे रहा है, फिर इसको दूसरे साइड से हम इस तरह से चेक करेंगे। इस तरह से आपको एक एक डायोड चेक करना। देखिए कोई रीडिंग नहीं दिया। अब इधर जो दो डायोड लगे हुए हैं इस पर हम चेक करेंगे तो यहाँ पे देखिए बीप का साउंड सुनाई दे रहा है। मल्टीमीटर का प्राण हम एक बार पलट लेंगे और पलट के फिर देखेंगे तो यहाँ देख सकते हैं दोनों साइड से यहाँ पे बीप का साउंड सुनाई दे रहा है। ये चौथा डायोड चेक कर लेते हैं, ये भी हमारा फुल बीप दे रहा है। फिर पलट के चेक कर लेते हैं तो ये दोनों साइड से हमारा जो दो डायोड है ये दोनों डायोड हमको बीप का आवाज़ कर रहा है, तो यानी ये दोनों डायोड हमारा ख़राब है, ठीक है। तो आइए इसे बदलना बहुत आसान है भाई, कोई दिक्कत का बात नहीं है। आइए पहले निकाल लेते हैं, फिर बताते हैं कि अगर निकालने में आप भूल जाते हैं तो कैसे यहाँ पे सही तरीके से लगाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हमने दोनों डायोड को निकाल लिया, ठीक है। निकाल लेने के बाद फिर एक बार हम इसको चेक कर लेंगे, चूँकि निकालने के बाद अगर सही से चेक करेंगे चेक करेंगे तो इसका सही रीडिंग हमको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ एक साइड से ये देखिए रीडिंग दे रहा है और दूसरे साइड से ये नहीं रीडिंग दे रहा है। जो हमारा बीप का साउंड वहाँ दे रहा था उसमें से एक डायोड हमारा इस तरह से बोल रहा है और दूसरे डायोड को यहाँ चेक कर लेते हैं तो देखिए ये डायोड हमारा बिल्कुल बीप का साउंड सुनाई दे रहा है। तो एक डायोड हमारा ये ख़राब था, लेकिन ये दूसरा डायोड भी वहाँ आपका मतलब पैरेलल में लगे होने के कारण ये हमारा दूसरा डायोड भी यहाँ बीप का साउंड सुनाई दे रहा था। लेकिन अब दोनों डायोड आप बदल सकते हैं या एक ही डायोड बदल दीजिए। तो एक जो ख़राब है देखिए जो लगा हुआ डायोड यहाँ पे I N तिरपन निन्यानवे यहाँ डायोड लगा हुआ, I N तिरपन निन्यानवे, ठीक है। ये आपका डेढ़ एम्पियर का डायोड होता है। तो ये मेरे पास डायोड है, दोनों डायोड को मैं बदल दूंगा। यहाँ पे देखिए इस तरह से मैं दोनों डायोड को ही बदल दूंगा, क्योंकि अगर दोनों सटे लगे हैं, एक ख़राब है दूसरा को भी बदल दीजिए तो बढ़िया है। अब यहाँ लगाने, मान लीजिए निकालते वक्त आप भूल जाते हैं किस साइड में आपका एनोड था, किस साइड में कैथोड था, तो यहाँ देख लीजिए, देखिए पूरा यहाँ ब्लैक ब्लैक सा नज़र आ रहा है एक साइड में, ठीक है, और दूसरा साइड में यहाँ पे आपको ये पूरा वाइट है, ठीक है। तो जब डायोड आप लगाएंगे इस तरह से तो जो आपका वाइट यहाँ इसमें वाइट पट्टी है वो आपका इस ब्लैक साइड और रहेगा, ठीक है। यहाँ देखिए इस तरह से ये ब्लैक साइड में इस तरह से रहेगा। ठीक, दोनों डायोड का हमारा उसी दिशा में लगा हुआ है, तो दोनों डायोड को हम इसी तरह से यहाँ पे लगा देंगे। फिर हम दोनों को सोल्डिंग कर देते हैं। अब जो एक्स्ट्रा लेग है इसका कट कर देते हैं। अब दोस्तों कट कर दिया, अब किट यहीं रख लेंगे। ठीक है, किट थोड़ा सा यहाँ इसे रखेंगे कहीं शॉर्टिंग ना हो। और जो अपने बैटरी का ये वायर है इसको यहाँ पे हम कनेक्ट कर देते हैं। ठीक, कनेक्ट कर देने के बाद अब हम इसका यूपीएस ऑन करते हैं, देखते हैं अब हमारा जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ या नहीं हुआ। तो अभी देखिए हमने ऑन कर दिया, हमारा जो ये इंडिकेटर है बिल्कुल मतलब अब कंटिन्यू जल रहा है। यहाँ अब जो हमारी रेड कलर का बत्ती जल रहा था वो नहीं जल रहा। तो आइए इसमें एलईडी को भी हम लगा के एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारा एलईडी अब काम कर रहा है सही से या नहीं कर रहा है। तो यहाँ देख सकते हैं जो हमारा एलईडी है वो हमारा बिल्कुल काम कर रहा है। ठीक है, हमारा एलईडी बल्ब सही से अभी ये जल रहा है। तो दोस्तों इस तरह से अगर आपका कोई ओवरलोड का प्रॉब्लम आता है तो बस ये समझ लीजिए कि ओवरलोड प्रॉब्लम में आपको ये डायोड चेक कर लेना है, जो हमने चार डायोड बताए हैं। और यहाँ पे आपका जो ड्राइवर लगा हुआ है ये ड्राइवर ट्रांसफार्मर चेक कर लेना है। बाकी आपका कोई तार कहीं सटा ना हो ये भी देख लेना है। तो इस तरह से आप ओवरलोड का प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।